नमस्कार, मैं खुशी और आप देख रहे हैं लुक स्मार्ट। आइए नजर डालते हैं आज की बड़ी खबर पर।
पति के कहने पर शुरू की राजनीति, अब लोकसभा प्रत्याशी। भाजपा की छह महिला उम्मीदवारों में चार की पंचायत-मंडी चुनाव से एंट्री। भाजपा ने लोकसभा चुनाव के लिए सभी उनतीस सीटों पर प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर दिया है। इनमें छह महिलाओं को टिकट दिया गया है। इनके सियासी सफर की कहानी बड़ी दिलचस्प है। सागर प्रत्याशी लता वानखेड़े कभी पति के साथ गाँव की पंच चुनी गई थी। पति अब राजनीति छोड़कर बिजनेस संभाल रहे हैं और लता राजनीति में बड़ी लकीर खींचने में जुटी हैं। वहीं बालाघाट की भारती पारधी के ससुराल में बासठ साल बाद कोई लोकसभा चुनाव लड़ेगा। शहडोल की सांसद हिमाद्री सिंह की शादी के बाद पार्टी और किस्मत दोनों बदल गई। खास बात यह है कि इन सभी महिला प्रत्याशियों को राजनीति में लाने का श्रेय उनके पतियों को जाता है। अब पति राजनीति में उतरने सक्रिय नहीं हैं। जितनी ये महिलाएँ हैं, सागर की लता को 11 साल बाद मिला लोकसभा टिकट। भाजपा ने सागर लोकसभा सीट से मौजूदा सांसद राजबहादुर सिंह का टिकट काटते हुए डॉक्टर लता वानखेड़े को प्रत्याशी बनाया है। लता का जन्म दमोह के पथरिया में हुआ था। पिता एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में इंजीनियर थे। पाँच भाई बहनों में तीसरे नंबर की लता ने अर्थशास्त्र से एमए किया और पत्रकारिता में मास्टर डिग्री ली है। पत्रकारिता में ही उन्होंने पीएचडी भी की है। साल उन्नीस सौ इक्यानवे में उनकी शादी कॉन्ट्रैक्टर व भाजपा नेता नंदकिशोर उर्फ गुड्डू वानखेड़े से हुई। लता कहती हैं कि राजनीति में आने का कभी सोचा नहीं था। उन्नीस सौ पचानवे में मेरे ससुराल का गाँव महिला एससी सरपंच के लिए आरक्षित हो गया था। पति के साथ मैंने पंच का चुनाव लड़ा। मेरे पति उप सरपंच चुने गए। 2000 में मैंने सरपंच का चुनाव जीता। 2015 तक तीन बार इस पद पर रही। पति भाजपा में सक्रिय थे। मैंने भी उन्नीस सौ बयानवे में भाजपा ज्वाइन कर ली थी। 2003 में भाजपा महिला मोर्चा की महामंत्री बनी। फिर 2004 से 2010 तक दो बार भाजपा महिला मोर्चा सागर की जिला अध्यक्ष रही। भाजपा महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष और महिला आयोग की अध्यक्ष रही। मेरा एक बेटा है जो बीटेक लास्ट ईयर की पढ़ाई कर रहा है। वे कहती हैं कि 2013 में देवरी विधानसभा से टिकट मांगा था तो पार्टी ने ये कहते हुए मना कर दिया कि तुम्हें लोकसभा लड़ाएँगे। मुझे उस वक्त हैरानी हुई थी। 2014 और 19 में लोकसभा के लिए दावेदारी की, लेकिन अवसर नहीं मिला। इस बार टिकट मिला है। बालाघाट की भारती के दादा ससुर महाकौशल के पहले गैर कांग्रेसी सांसद बने थे। भाजपा ने बालाघाट लोकसभा सीट से तमाम दावेदारों को दरकिनार करते हुए बालाघाट की महिला पार्षद भारती पारधी को प्रत्याशी बनाया है। भारती पारधी के दादा ससुर भोलाराम रामजी उन्नीस सौ बासठ में प्रजा सोशलिस्ट पार्टी से सांसद चुने गए थे। भोलाराम को महाकौशल के पहले गैर कांग्रेसी सांसद बनने का गौरव हासिल है।
अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी एक और बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए लुक स्मार्ट।